नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैयालाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with kl sir में। दोस्तों, आज फिर आपके लिए लेकर आया हूं संज्ञा शब्द का टेस्ट। इसमें परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण 20 प्रश्नों का समावेश होगा जो परीक्षा में आपकी काफ़ी सहायता करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और नहीं आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, टेस्ट के अंत में कमेंट करके ज़रूर बता के जाना कि आपके कितने सही हुए और टेस्ट का लेवल कैसा था। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है, संज्ञा के मुख्य रूप से भेद हैं दो, तीन, चार, एक। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही आंसर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही आंसर है विकल्प नंबर दो, तीन। दोस्तों, संज्ञा के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, अवस्था का बोध कराने वाली संज्ञा है व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, कोई नहीं। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, भाववाचक। दोस्तों, जो संज्ञा अवस्था, दशा, भाव का बोध कराती है वो भाववाचक कहलाती है। व्यक्तिवाचक संज्ञा व्यक्ति विशेष का बोध कराती है और जातिवाचक संज्ञा पूरी जाति का बोध कराती है। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, निम्न में जातिवाचक शब्द से बनी हुई संज्ञा है गौरव, सामीप्य, गिरावट, बुराई। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, गौरव। दोस्तों, यहाँ पर जो गौरव शब्द है वो जातिवाचक संज्ञा से बना हुआ शब्द है। जो जातिवाचक शब्द है उससे बने बनी हुई संज्ञा है गौरव और ये भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है। अब ये भाववाचक जो है, ये जातिवाचक शब्द गुरु से बना है। जो जातिवाचक शब्द है गुरु, उससे गौरव बना है। यहाँ पर जो सामीप्य है ये भी नहीं है, बुराई ये भी अलग है और गिरावट अलग है। इनमें से ये तीनों विकल्प एक भी जातिवाचक संज्ञा से नहीं बना है। यहाँ पर जो गिरावट है ये गिरना क्रिया से बना है। जो बुराई है वो बुरा विशेषण से बना है और ये समीप है, समीप से सामीप्य बना है। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, गौरव। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, निम्न में व्यक्तिवाचक संज्ञा है परिवार, बूढ़ा, बंधु, पूरब। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, पूरब। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो पूरब है वो एक दिशा का नाम है, विशेष अर्थ है, इसलिए यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा है। जो बूढ़ा है इसमें जातिवाचक है, जो बंधु है और जो परिवार है ये जातिवाचक के हैं। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो है विकल्प नंबर चार, पूरब। चलिए दोस्तों चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, निम्न में भाववाचक संज्ञा है विधवा, चतुर, मिठास, हरा। तो बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, मिठास। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो मिठास है वो भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है। दोस्तों यहाँ पर जो विकल्प नंबर चार है हरा, ये विशेषण है, चतुर भी विशेषण है और विधवा भी विशेषण है। तो यहाँ पर जो है विकल्प नंबर तीन में भाववाचक संज्ञा है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छः, निम्न में से कौन जातिवाचक नहीं है? विद्वान, सती, मित्रता, गुरु। बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, मित्रता। दोस्तों ये जो मित्रता शब्द है ये भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है। यहाँ पर जो विद्वान है ये जातिवाचक है, सती भी जातिवाचक है और गुरु जातिवाचक है, जबकि जो मित्रता है ये जातिवाचक नहीं है। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, मित्रता। चलिए दोस्तों चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, निम्न में से कौन सा भाववाचक नहीं है? व्यक्तित्व, सेवा, कमाई, दानव। बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, दानव। दोस्तों यहाँ पर जो व्यक्तित्व है ये भाववाचक का उदाहरण है, सेवा भी भाववाचक का उदाहरण है और जो कमाई है ये भी भाववाचक का उदाहरण है, जबकि जो चौथा ऑप्शन है दानव, दोस्तों ये जातिवाचक का उदाहरण है। तो इसलिए यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर चार, दानव। चलिए दोस्तों चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर आठ, निम्न में से कौन सा व्यक्तिवाचक है? दोस्तों यहाँ पर है पशु, पशु, ठगी, ऐश्वर्य, गंगा, इसमें व्यक्तिवाचक बताना है। तो बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, गंगा। क्योंकि दोस्तों, जो गंगा है ये नदी का नाम है, इसलिए ये व्यक्ति, इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी, जबकि पशु में जातिवाचक है, ठगी इसमें भाववाचक है और जो ऐश्वर्य है इसमें भी भाववाचक है। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, निम्न में जातिवाचक है। विकल्प है दोस्तों चोरी, मित्र, जयपुर, हंसी। इसमें बताना है दोस्तों जातिवाचक। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? इसका कौन सा विकल्प जातिवाचक का उदाहरण है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, मित्र। यहाँ पर जो है ये जातिवाचक का है, जबकि चोरी, हंसी ये भाववाचक संज्ञा के उदाहरण है और जयपुर व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, मित्र। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, निम्न में भाववाचक संज्ञा है। जीवन, बच्चा, मोहन, पेड़। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, जीवन। दोस्तों, ये जो जीवन है ये भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है, जबकि बच्चा जातिवाचक का उदाहरण है, पेड़ जातिवाचक का उदाहरण है और मोहन व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। तो अगर ये तीन ऑप्शन अपन काट दें तो भी अपने पास विकल्प बचता है विकल्प नंबर एक, तो इसमें भाववाचक संज्ञा है। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्न में से कौन सा असंगत है? व्यक्तिवाचक, विशेषण, भाववाचक, जातिवाचक। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, विशेषण। दोस्तों, यहाँ पर जो विशेषण है विकल्प नंबर दो में ये असंगत है, क्योंकि विकल्प नंबर एक व्यक्तिवाचक, विकल्प नंबर तीन भाववाचक और विकल्प नंबर चार जातिवाचक ये sangya ke bhed हैं, जबकि विशेषण अलग है, ये विकारी का भेद है। तो यहाँ पर उत्तर होगा सही विकल्प नंबर दो, विशेषण। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, विशेष विशेष का बोध कराने वाली संज्ञा है। विशेष मतलब विशेष अर्थ का बोध कराने वाली संज्ञा, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक, कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, व्यक्तिवाचक। दोस्तों, जो संज्ञा विशेष का बोध कराती है वो व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है, जबकि जातिवाचक में पूरी जाति का बोध होता है और भाववाचक में भाव का बोध होता है। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, व्यक्तिवाचक। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, संपूर्ण जाति का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, कोई नहीं। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, जातिवाचक। दोस्तों, जो शब्द संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं वो जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं, इसलिए यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, जातिवाचक। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, निम्न में भाववाचक संज्ञा नहीं है। बुढ़ापा, पतन, चोर, उड़ान। बताइए दोस्तों, यहाँ पर सही उत्तर क्या है? दोस्तों, यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, चोर। दोस्तों, यहाँ पर बुढ़ापा, पतन और उड़ान में भाववाचक संज्ञा है, जबकि चोर में भाववाचक संज्ञा न होकर के इसमें जातिवाचक संज्ञा है, इसलिए यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्न में कौन सा शब्द जातिवाचक है? हार, भूल, देश, बुढ़ापा। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, देश। क्योंकि दोस्तों, जो देश है वो एक समूह का बोध करा रहा है, जाति का बोध करा रहा है, इसलिए यहाँ पर विकल्प नंबर तीन सही होगा। जबकि हार, भूल, बुढ़ापा ये अलग हैं, ये भाववाचक के उदाहरण है। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सोलह, निम्न में कौन सा भाववाचक है? कमला, दानव, गूंज, व्यक्ति। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, गूंज। दोस्तों, यहाँ पर जो कमला है ये व्यक्तिवाचक का उदाहरण है, जो दानव है ये जातिवाचक का है, और जो व्यक्ति है ये भी जातिवाचक का है, जबकि गूंज भाववाचक का उदाहरण है। तो सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, गूंज। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, निम्न में कौन सा व्यक्तिवाचक है? व्यक्ति, महिला, नरेंद्र, शैशव। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? व्यक्ति, महिला, नरेंद्र और शैशव। दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, नरेंद्र, क्योंकि दोस्तों ये व्यक्तिवाचक का उदाहरण है। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर अट्ठारह, निम्न में कौन सा व्यक्तिवाचक नहीं है? मानव, दिल्ली, पश्चिम, मार्च। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, मानव। दोस्तों, यहाँ पर जो अपन से पूछा गया है कि व्यक्तिवाचक नहीं है, तो यहाँ पर पश्चिम जो दिशा है ये व्यक्तिवाचक है, मार्च महीने का नाम है ये भी व्यक्तिवाचक है, और दिल्ली स्थान का नाम है ये भी व्यक्तिवाचक है। तो इस हिसाब से ये तीनों ऑप्शन अपने सही नहीं है, तो चौथा जो पहला ऑप्शन है ये ऑटोमेटिक सही हो जाता है दोस्तों। और यहाँ पर जो मानव है इसमें जातिवाचक संज्ञा है, तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर एक। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, निम्न में जातिवाचक संज्ञा है दैनिक भास्कर, लड़कपन, त्योहार, कड़वाहट। बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, त्योहार, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो त्योहार है ये जातिवाचक संज्ञा का शब्द है, जबकि दैनिक भास्कर व्यक्तिवाचक संज्ञा का शब्द है और लड़कपन तथा कड़वाहट भाववाचक संज्ञा के शब्द हैं। इस प्रकार यहाँ पर सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन, त्योहार। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला और आखिरी प्रश्न, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस, निम्न में भाववाचक संज्ञा है पर्वत, महान, कोमलता, सागर। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, कोमलता। क्यों दोस्तों, इस शब्द में भाववाचक संज्ञा है, जबकि पर्वत, पर्वत जो है वो जातिवाचक है, जो महान है वो विशेषण है, और जो सागर है ये जातिवाचक संज्ञा का शब्द है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो होगा विकल्प नंबर तीन, कोमलता, इसमें भाववाचक संज्ञा है। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक करें।